पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा अब समाप्त हो चुकी है। इस परीक्षा का काफी लंबे समय से बहुत सारे बच्चों ने इंतजार करा और उम्मीद थी कहीं ना कहीं कि पैटर्न लगभग सेम रहेगा, लेकिन इस बार पैटर्न में काफी चेंजेस भी रहे। एक्चुअली कहना चाहिए कि पैटर्न में चेंजेस नहीं रहे, लेकिन जो एग्जाम का लेवल था और जो प्रश्न को सीधा सीधा ना पूछकर थोड़ा घुमाकर पूछा गया और जीके के प्रश्न ऐसे आए जो कि बहुत ही ज्यादा डीप थे, बहुत ही ज्यादा टफ थे। लेकिन एक सवाल जो आपके मन में था और अभी भी आप काफी इसके बारे में सोच रहे हैं कि सर इसका कट ऑफ क्या जा सकता है। देखिए, क्या जाएगा और क्या जा सकता है दोनों में अंतर है। क्या जाएगा ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन क्या जा सकता है ये हम जरूर अनुमान लगा सकते हैं। अब इसके लिए आपको हमारी हेल्प करनी पड़ेगी। तो हम इस पे एक बहुत बड़ा सर्वे करना चाहते हैं। अगर आपने एग्जाम दिया है तो आपको इसमें पार्टिसिपेट करना होगा, तभी हम सारे यूजर्स का पूरा डेटा कलेक्ट करके और एक एग्जैक्ट आपको एनालिसिस दे पाएंगे कि ज्यादातर बच्चे किस रेंज में हैं। इसके लिए आपको दो काम करने पड़ेंगे। सबसे पहला, आप टेलीग्राम पर जाएंगे। टेलीग्राम पर हमने ऑलरेडी एक पोल क्रिएट करा हुआ है और उसमें हमने अलग-अलग रेंज दी हुई है कि आपके मार्क्स किस रेंज में हैं। तो आपको सिंपल बस ये करना है, आपको अपनी कोई डिटेल शेयर नहीं करनी है। सिंपल आपको क्या करना है कि आपके मार्क्स जिस रेंज में है उस पर आपको वोट कर देना है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो ऐसे हम सारे यूजर्स का हमने अलग-अलग रेंज दी हुई है कि आपके मार्क्स किस रेंज में है। तो आपको सिंपल बस ये करना है, आपको अपनी कोई डिटेल शेयर नहीं करनी है। सिंपल आपको क्या करना है कि आपके मार्क्स जिस रेंज में है उस पर आपको वोट कर देना है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो ऐसे हम सारे यूजर्स का पूरा वोटिंग का एक पोल क्रिएट हो जाएगा, उससे हमें एक एग्जैक्ट पता चलेगा कि ज्यादातर बच्चे कहां पर हैं। सेकंड, हम इसी को यूट्यूब के कम्युनिटी पर भी शेयर कर रहे हैं। तो यूट्यूब पर आप जब जाते हैं तो विनर्स की चैनल पे जाएंगे, कम्युनिटी में जाएंगे तो आपको पूरा पोल दिखेगा। आपको उसमें भी अपनी रेंज को सिलेक्ट करना है कि आपने किस, आपके जो मार्क्स हैं वो किस रेंज में हैं या आपके मार्क्स कितने हैं। तो ऐसे हम आने वाले दो तीन दिनों में सारे यूजर्स के साथ पूरा इस सर्वे को कंडक्ट कराएंगे। अब आपकी इसमें सबसे ज्यादा जिम्मेदारी यह है कि एक तो आपको खुद को अपने मार्क्स बताने हैं, है ना। अच्छा, यहां पे ये किसी को पता नहीं चलेगा कि किसके मार्क्स कितने हैं, रोल नंबर क्या है, कुछ नहीं। हमें किसी का नाम ये कुछ भी नहीं दिखाई देगा। सिर्फ हमें वहां पे नंबर ऑफ वोट्स दिखाई देंगे कि ज्यादातर बच्चे किस रेंज में वोट कर रहे हैं या किसके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो आपको एक तो खुद को वोट करना है और दूसरा अपने जितने भी साथ वाले हैं, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, जितने भी ग्रुप्स हैं, उस पर इसकी इंफॉर्मेशन देना है कि ज्यादा से ज्यादा वो इसको शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इसको पहुंचाएं, क्योंकि जितने ज्यादा बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे उतना ज्यादा हम एग्जैक्ट एनालिसिस आपके साथ शेयर कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि आप इसमें पूरा पार्टिसिपेट करेंगे और हमें इसमें आप कोऑपरेट करेंगे। तो फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, टेलीग्राम पे या आप यूट्यूब की कम्युनिटी पे जाकर इसमें वोटिंग कर सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, शायद उस पर क्लिक करते ही आप डायरेक्ट भी वहां पे पहुंच जाएं। तो दो तीन दिन सारा डेटा इकट्ठा करते हैं और उसके बाद आपके लिए एनालिसिस का और कट ऑफ का एक वीडियो लेकर आते हैं कि क्या संभावना है, क्या कट ऑफ जा सकता है। तो इसका आपको काफी ज्यादा इंतजार था और इसको पूरा करते हैं, फिर आगे और हम बात करते हैं कि अब इसके आगे और क्या किया जा सकता है। आगे अब अगर हमें परीक्षाओं की तैयारी करनी है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उन सब चीजों पे भी चर्चा करेंगे। वैसे जिनको आगे आने वाले एग्जाम्स को लेकर जो ज्यादा सीरियस हैं वो लोग एसआई, पटवारी, कांस्टेबल, वन रक्षक की तैयारी में लग गए। हमने खुद 10 तारीख से बैचेज स्टार्ट करे हैं, एकदम नए बैचेज हैं, आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हो अगर आपको प्रिपरेशन अच्छी करनी है। पूरे विनर्स परिवार के साथ, मेरे साथ अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो बहुत ही कम फीस में आप बैचेज ज्वाइन कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो को फिलहाल यहीं पे एंड करते हैं और तीन या चार दिन बाद हम वापस से मिलते हैं और सारे मार्क्स और सारे डेटा के साथ आपको मैं कट ऑफ बताने की पूरी कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।